यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे हैं। तुम दर्श के वाले हैं GTA 5। तो जैसे कि आप लोगों ने लास्ट वाला एपिसोड देखा होगा तो गाइस आप लोगों को तो पता होगा कि गाइस यहाँ पर हमने लॉस सैंटोस की सबसे ज़्यादा तगड़ी गाड़ी, मतलब एक आर्मर्ड गाड़ी, उसको ब्लास्ट कर दिया था। क्योंकि भाई वो जो गाड़ी थी ना वो डगन बॉस के हाथ चली गई थी। मतलब डगन बॉस भाई सब कुछ ज़्यादा चौड़ा हो रहा था उस गाड़ी को लेके। और डगन बॉस का और टेररिस्ट का भाई मेरे को समझ नहीं आ रहा भाई क्या ही नाता हो चुका है। मतलब डगन बॉस ने वो जो गाड़ी है वो टेररिस्टों को बेच दी। भाई अब तक मेरे को कुछ ही पता नहीं चल रहा है कि भाई डगन बॉस कहाँ पर है, उसने गाड़ी क्यों बेची। फिलहाल के लिए मैंने पूरा का पूरा टेररिस्ट जो बेस था वो तो डिस्ट्रॉय कर दिया है, साथ के साथ वो जो गाड़ी है वो भी गाइस ब्लास्ट हो चुकी है और गाइस पूरा समुंदर में डूब भी चुकी होगी और पूरी ख़त्म हो चुकी है। और गाइस फिलहाल के लिए अभी मेरे को सीधा निकलना पड़ेगा एक जगह के लिए, क्योंकि आप लोगों को गाइस एक चीज़ दिखानी है। बहुत ज़्यादा बुरा सीन हो चुका है। बाकी भाई यहाँ पर जो प्ले बॉय मेंशन है, मतलब जो डगन बॉस का मेंशन है, उसके अंदर भी गाइस काफ़ी ज़्यादा तगड़ा अटैक हुआ था। वहाँ पर मिलिट्री वालों का एक तरह से कब्जा था, लेकिन पता नहीं कैसे ही एयरफोर्स ने इतना तगड़ा अटैक किया है, अभी तक कोई भी पता नहीं लगा पाया है कि किसने अटैक किया है। मिलिट्री कर्नल भाई मरते मरते बचा है, वो तो अच्छा हुआ कि भाई मैं मिलिट्री कर्नल को सीधा घर के अंदर लेके चला गया। काफ़ी ज़्यादा मिलिट्री वाले बंदे मारे गए हैं, कम से कम अगर गैस करेंगे 200 से 300 बंदे मारे गए हैं। ओके तो भाई साहब यहाँ पर मैं अपनी बाइक को लेकर सीधा पहुंचने वाला हूँ एक जगह पर। ओ तेरी ऐसी बच गया भाई, क्या ही तुम्हारे भाई ने कटवट मारा है। आप लोग यहाँ पर देखो, अपना यहाँ पर एक शोरूम बनने वाला था, कुछ ज़्यादा बड़ा शोरूम और बहुत ज़्यादा लग्जरी। लेकिन यहाँ की जो गवर्नमेंट है ना, मतलब लॉस सैंटोस की जो गवर्नमेंट है, उसने मना कर दिया है कि यहाँ पर कोई शोरूम वोरूम नहीं बनने वाला है। आप लोग इस बंदे को देखो, ये पता नहीं क्या करने में लग रहा है। ये सारे गवर्नमेंट के बंदे हैं, इधर से उधर पहरा देने में लग रहे हैं। और ये जितनी मशीनें आप लोग देख पा रहे ना, मतलब ये बुलडोज़र हो गया, ये ट्रक हो गया, जितने भी यहाँ पर माल वाल लाया जा रहा था, सीमेंट वीमेंट या कुछ भी, वो सब अब बंद हो चुका है ना। क्योंकि भाई यहाँ की जो गवर्नमेंट है उसने भाई मेरे को एक तरीके से वार्निंग दे दी है कि माइकल यहाँ पर बिल्कुल भी कुछ नहीं बनना चाहिए, यहाँ पर गवर्नमेंट की एक बिल्डिंग बनने वाली है। मतलब भाई सब इतनी ज़्यादा चालू है ना यार गवर्नमेंट, बेटा कोई दिक्कत की बात नहीं है यार। प्रेसिडेंट तो फ्रैंकलिन था ना, फिर यहाँ पर ये सब क्या चल रहा है यार, मेरे को समझ नहीं आ रहा भाई। फ्रैंकलिन ने मना कर दिया क्या? अब एक बार फ्रैंकलिन से बात करनी पड़ेगी। रुको रुको भाई, यहाँ पर जो ना मैं पहले फ्रैंकलिन के पास कॉल ही करके देख लेता हूँ। तो भाई साहब ये जो फ्रैंकलिन का बच्चा है, वाह भाई वाह, ये कॉल ही नहीं उठा रहा है, पता नहीं कहाँ पर मारा रखा है। अबे यार मुझे क्या लग रहा है मेरे को जो ना व्हाइट हाउस में जाना पड़ेगा, क्योंकि ये वहीं पे बैठा होगा यार, बिजी बिजी होगा। मैं समझता हूँ भाई लॉस सैंटोस का प्रेसिडेंट है, बहुत सारे काम होते हैं यार, हमारी तरफ फ्री थोड़ी है यार, इधर से उधर घूमता घूमता नहीं है। तो चलो फिलहाल के लिए मैं निकलता हूँ सीधा व्हाइट हाउस के लिए। और एक सेकंड रुक जाओ भाई, ये इतना धुआं कैसे निकल रहा भाई रोड के बीच में से?
ओ भाई साहब ये चल क्या रहा है भाई, इतनी सारी पुलिस वुलिस, ये तो मुझे लग रहा है किसी टाइप का प्रोटेस्ट चल रहा है यार। ओ भाई मैं साइड हो जाता हूँ ना तो भाई यहाँ पर बंदे बंदे को किडनैप, किडनैप नहीं मतलब अरेस्ट किया जा चुका है। गाड़ियाँ वाड़ियाँ पलटी पड़ी हैं। ओ, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पर टक्कर वक्कर ना लग जाए। इस महाशख्स को देखो, ये आराम से बैठा हुआ है। यहाँ पर बल्लास गैंग, ग्रीन गैंग, सब के सब जो ना प्रोटेस्ट करने में लगे हुए हैं। इतना ज़्यादा धुआं निकल रहा है, बस मैं क्या ही बताऊं। अबे भैया कोई बताएगा मेरे को यहाँ चल क्या रहा है? इस बंदे ने देखो भाई कुल्हाड़ी बेसबॉल बैट तक पकड़ रखे और यहाँ पर सारे के सारे गैंग मेंबर हैं। मेरे को पता नहीं चल रहा कि गाइस यहाँ पर चल क्या रहा है यार। एक second, ओ सर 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 साइड वाइड हो जाओ, पता करना पड़ेगा गाइस ये चल क्या रहा है यहाँ पर। अबे नमूने कहीं के, तेरे से पूछ ही तो रहा हूँ ना मैं, ये चल क्या रहा है? फालतू में उल्टा तिरछा बोले जा रहा है, मैं बजा वजा के रख दूंगा। अबे छोड़ो गाइस, यहाँ पर ये जो लोग हैं ये सब नशेड़ी हो चुके हैं। मैं पूछ क्या रहा हूँ, बता क्या रहे हैं, पता नहीं क्या चल रहा है। पीछे की तरफ भी काफ़ी ज़्यादा जो है ना गाड़ियाँ वाड़ियाँ ट्रक तक पलटे पड़े हैं भाई। और यहाँ इतना धुआं निकल रहा है भाई, धुएं से जो है ना भाई माइकल को एलर्जी एक तरीके से। तो मैं सीधा बाइक को उठाता हूँ और भाई साहब व्हाइट हाउस निकलना पड़ेगा, क्योंकि व्हाइट हाउस में ही जो है ना फ्रैंकलिन है। ये कर क्या रहा भाई तो फ्रैंकलिन, ये चल क्या रहा है? एक सेकंड रुक जाओ। चलो भाई चलो छोड़ो यार, मैं यार यहाँ पर कुछ कर नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर इतनी ज़्यादा फोर्स और पुलिस आ रखी है। बाकी फालतू में डंडे वंडे बच जाएंगे पिछवाड़े पे। इससे अच्छा भाई चुपचाप जो ना पतली गली से निकल जाने में ही भलाई हमारी। ओके तो भाई यहाँ पर मैं अपनी बाइक को लेकर सीधा पहुंचने वाला हूँ अभी व्हाइट हाउस। बाकी चल क्या रहा है यहाँ पर, ये क्या चल रहा है? एक सेकंड रुक जाओ गाइस, यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा पुलिस वुलिस आई हुई है। यहाँ पर तो, यहाँ पर भी गाइस प्रोटेस्ट चल रहा है, मुझे लग रहा है व्हाइट हाउस पे प्रोटेस्ट चल रहा है। लॉस सैंटोस के बीच में मैं जो है ना तीन चार बार और देख के आ चुका हूँ। ये चल क्या रहा है भाई यहाँ पर, हुआ क्या है लॉस सैंटोस को? कुछ ना कुछ तो गलत सीन है। मिलिट्री कर्नल तो बिल्कुल ठीक है, मैंने उसको जो है ना परसों बचा लिया था वो अटैक से पहले। यहाँ पर लोग जो है ना पता नहीं क्या मांग रख रहे हैं अपनी, कुछ ना कुछ तो मांग रख ही रहे हैं। फिलहाल के सब के सब जो बंदे हैं वो कुछ ना कुछ रिक्वेस्ट करने में लग रहे हैं। और इस नेता को देखो, मुझे क्या लग रहा है ये जो बंदा है ना ये प्रेसिडेंट का कुछ खास बंदा है। चलो इससे बात करते हैं सबसे पहले तो। तो भाई साहब ये जो बंदा है ना पुलिस वाला, ये मेरे से बोल रहा है कि सर आप अंदर की तरफ बिल्कुल भी नहीं जा सकते, किसी को भी अलाउड नहीं है व्हाइट हाउस के अंदर जाना। तो मैं फ्रैंकलिन से मिलूंगा कैसे यार? पता नहीं क्या चल रहा है ना, फ्रैंकलिन कॉल मिल रहा है, ये चल क्या रहा है गाइज? इतने सारे बंदे हैं वहाँ पर, बल्लास गैंग और ग्रीन गैंग थी, यहाँ पर कोई और सी गैंग है, यहाँ पर लॉस सैंटोस के नागरिक हैं ये सारे के सारे। चलो और एक सेकंड रुको यार, मेरे पे फ्रैंकलिन की कॉल आ रही है भाई। और गाइज अभी जो ना फ्रैंकलिन की मेरे पास कॉल आई है और वो मेरे को तुरंत के तुरंत ही अपने घर पे बुला रहा है, बोल रहा माइकल फटाफट से आ जा, मैं अपने घर पे ही हूँ। ये अपने घर पे क्या कर रहा है यार? यहाँ पर व्हाइट हाउस के बाहर ये प्रोटेस्ट चल रहा है पूरे लॉस सैंटोस में और ये अपने घर पर है।
वाह भाई वाह, इसका कुछ अलग ही सीन है यार। भाई भाई भाई, अबे क्या फ़ायदा भाई प्रेसिडेंट होने का जब लॉस सैंटोस इसे संभाल नहीं जा रहा। चलो बाकी यहाँ पर देखो भाई पुलिस सारे में फैली हुई है। ये पुलिस नहीं है, ये स्वैट वाले बंदे हैं। अगर कोई भी यहाँ पर टेररिस्ट आता है ना तो ये सीधा भाई उसकी ऐसी की तैसी कर देंगे। पुलिस वाले भी खड़े कर रखे हैं भाई दूर दूर तक। कुछ ना कुछ तो गाइस बहुत ज़्यादा गलत सीन हुआ है लॉस सैंटोस के अंदर। अब ये मेरे को पता नहीं है कि गाइस क्या हुआ है, क्या पता वो जो अटैक हुआ था ना प्ले बॉय मेंशन के अंदर, उसमें 200 से 300 आर्मी के बंदे मारे गए थे। तो भाई साहब यहाँ पर मैं अपनी बाइक को लेकर सीधा पहुँचने वाला हूँ अभी फ्रैंकलिन के घर पे। बाकी मैं पहुँच भी चुका हूँ और ना ही फ्रैंकलिन की यहाँ पर गाड़ी वाड़ी खड़ी है। ओ हेलो, फ्रैंकलिन यहाँ पर है भी या नहीं है? एक सेकंड रुकिए। चलो गाइस इसके घर के अंदर की तरफ चल के देख लेते हैं। लो भाई साहब इसने तो लॉक कर रखा है, तो नीचे की तरफ चल के देखना पड़ेगा कि ये फ्रैंकलिन का बच्चा है कहाँ पर। बाकी मैं जीने से नीचे की तरफ तो आ चुका हूँ और बाकी आज चोप कुत्ता भी नहीं भौंक रहा है, क्या बात हो चुकी है। और लो गाइस फ्रैंकलिन वो रहा सामने की तरफ। अबे ये क्या करने में लग रहा है भाई, और ये कच्चे बलियान में यहाँ पर है। अबे प्रेसिडेंट हो गए तू ऐसे कपड़ों में खड़ा हुआ है, और लॉस सैंटोस को कौन संभाल रहा है भाई? एक सेकंड का इससे पता करना पड़ेगा भाई चल के रहा है। अबे बर्गर बर्गर सेक रहा है तो अबे क्या काम करना स्टार्ट कर दिया भाई तूने ये। तो भाई यहाँ पर मेरी फ्रैंकलिन से बात हो चुकी है और गाइस बहुत ज़्यादा बुरी बात है ये जो फ्रैंकलिन ने मेरे को बताई है। और ये बोल रहा है कि किसी ने धोखाधड़ी से इसको प्रेसिडेंट की पोस्ट से हटा दिया है और लोगों के मन में, मतलब लॉस सैंटोस में जितने भी लोग हैं ना, उनके मन में ये भर दिया है कि फ्रैंकलिन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और ये टेररिस्ट से मिला हुआ है। पता नहीं कौन ये ऐसा बंदा है। और जो नया प्रेसिडेंट आया ना लॉस सैंटोस के अंदर, फ्रैंकलिन ये बोल रहा है कि वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है और वो पूरे लॉस सैंटोस को तबाह करके रख देगा, मतलब लॉस सैंटोस के इंसानों को नचा कर रख देगा भाई। भाई फ्रैंकलिन ने तो जवाब दे दिया है कि अब लॉस सैंटोस को कुछ भी नहीं हो सकता। अब यार ये प्रेसिडेंट है कौन यार? मैं तभी बोलूँगा ये जो प्रोटेस्ट है इतने चल कैसे रहे हैं यार भाई साहब। तो क्या किया जाए यार, मैं लेसर से बात करूँगा इस बारे में। ये जो नया प्रेसिडेंट आया ना, इसका तो भाई साहब मत्थे पे जो है ना गोली मारनी पड़ेगी और फ्रैंकलिन को दोबारा से प्रेसिडेंट बनाना पड़ेगा। फ्रैंकलिन भाई रो रो का बुरा हाल हो चुका है। होगा भी क्यों नहीं भाई, कहाँ कल तक प्रेसिडेंट था, आगे पीछे बंदे घूमते थे, पुलिस वाले घूमते थे, और आज भाई बर्गर सेक रहा घर पे अकेले खा रहा है। भाई साहब क्या दिन आ चुके हैं यार फ्रैंकलिन के। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फ्रैंकलिन को तो गाइस हम जो है ना दोबारा से प्रेसिडेंट बना कर आएंगे। इस बार तो मैं ये सोच रहा हूँ कि माइकल को प्रेसिडेंट बना देते हैं भाई, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सीन हो जाएगा। मतलब लॉस सैंटोस के जो बंदे हैं ना वो नाचेंगे भाई माइकल के उंगली पे। तो चलो सबसे पहले तो निकलता हूँ भाई मैं दोबारा से व्हाइट हाउस पे, क्योंकि भाई साहब अब जो ना इनकी ऐसी की तैसी करने का टाइम आ चुका है। तो गाइस अभी जो ना ट्रेसी की मेरे पास कॉल आई है और ट्रेसी मेरे से ये बोल रही है कि व्हाइट हाउस पे अटैक हो चुका है। व्हाइट हाउस पे अटैक और जिमी वहीं था। गाइस ये व्हाइट हाउस कोई और व्हाइट हाउस नहीं है, गोल्फ कोर्स है भाई।
इन्होंने गोल्फ कोर्स को व्हाइट हाउस बना दिया भाई, और वहाँ पर टेररिस्ट लोग आ चुके हैं। ये प्रेसिडेंट कहाँ पर है अगर व्हाइट हाउस में अटैक हुआ है तो? भाई ये तो मेरे को जो ना चाल लग रही है प्रेसिडेंट की। भाई साहब इसकी शक्ल देखनी पड़ेगी, ये बंदा है कौन भाई? ये डगन वॉस के काम तो नहीं है ना, मेरे को ऐसे लग रहा है। फिलहाल के लिए मैं सीधा गोल्फ कोर्स के लिए निकलता हूँ, क्योंकि भाई जिमी भी वहीं पे ही है और वो गोल्फ खेलने के लिए गया था और वहाँ पर टेररिस्ट लोग आ गए भाई। कुछ ज़्यादा गलत सीन हो रखा है तो। चलो गाइस फिलहाल के लिए तुम्हारा भाई निकलता है सीधा। तो भाई साहब यहाँ पर ये जो रोड है ये इतना खाली कैसे पड़ा हुआ है भाई? और लेफ्ट की तरफ जो है ना ये पूरा व्हाइट हाउस है, मतलब है तो गोल्फ कोर्स, लेकिन इन्होंने जो है ना व्हाइट हाउस बना दिया ये। और यहाँ पर तो काफ़ी ज़्यादा टेररिस्ट लोग खड़े हुए हैं भाई। एक सेकंड रुक जाओ, सबसे पहले तो मेरे को अंदर जाकर चेक करना पड़ेगा। यहाँ पर बंदे देखो बाहर की तरफ ही खड़े हुए हैं। ओ एक सेकेंड एक सेकेंड, सबसे पहले तो देखना भाई साहब मेरे को अंदर जाना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बंदे हैं भाई यहाँ पर। सबसे पहले तो यहाँ पर कवर लेना पड़ेगा एक। गाइस यहाँ पर आप लोग आगे की तरफ देख पाओगे, मैं आपको बिनोकुलर से दिखाता हूँ। मतलब इतने ज़्यादा ये लोग को, ये तो गाइस मेरे को जो है ना डगन बॉस की सिक्योरिटी लग रही है भाई। पता नहीं गाइस ये जो लोग हैं ये कौन ही है। और आगे की तरफ काफ़ी ज़्यादा बंदे खड़े हुए हैं, तो इधर की तरफ से अगर मैं जाऊँ ना तो सीधी सी बात है ये लोग मेरे को मार देंगे। और मेरे को जिमी दिख गया, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात हो चुकी है। ये जिमी को मारने वाले हैं गाइस I think. आप लोग सामने की तरफ देखो, जिमी वो रहा, जिमी के साथ दो चार बंदे हो रहे हैं, ये मेरे को नहीं पता ये कौन है। बाकी जिमी मेरे को दिख चुका है, जिसका जीरो सेवन नंबर है ना वो जिमी है। और इन्होंने एमिंग कर रखी है यार, मेरे को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा ना तो ये जो लोग हैं जिमी को भाई डायरेक्ट ही शूट कर सकते हैं। सबसे पहले तो पीछे की तरफ निकलता हूँ, काफ़ी तो बढ़िया बात हो चुकी है। ये पूरा का पूरा जो गोल्फ कोर्स है ये खाली पड़ा हुआ है। I hope यार इनकी जो नज़र है ना वो मेरे पर ना गई हो। सबसे पहले तो गाइस मेरे को जो ना इतनी तेज़ी से मारना पड़ेगा उन सब बंदों को जिन्होंने एमिंग करके रख रखी है। I hope यार वो सब के सब मर जाए यार, जैसे तैसे बस जिमी बच जाए। मैं गाइस यहाँ पर जो ना उनको डायरेक्ट ही मारने वाला हूँ। सीधी सी बात है, अगर मैं उनके पास गया तो मैं भी गाइस बंदी बन जाऊँगा। एक सेकंड, बस जिमी के ऊपर गोली नहीं लगे। गाइस इन्होंने तो भाई मारना स्टार्ट कर दिया है। तुम्हारी ऐसी की तैसी बेटा, जिमी को गोली लगनी चाहिए तुम्हारी भैंस यार। बेटा मेरे को मारोगे, चलो निकलो यहाँ से सारे सारे। जिमी को तो भाई साहब मैंने जो ना बचा लिया है, जितने बंदे एम कर रहे थे। चलो चलो अबे तुम सबके सब उठ के भागो यार, क्या करने में लग रहे हो। एक सेकंड, तेरी ऐसी की चल बेटा निकल यहाँ से। एक सेकंड गाइस मैं जिमी से बोलता हूँ तू साइड में जाकर छुप जा। अबे भागो सबके सब, सबके सब जल्दी जल्दी भागो यार। अबे मर मुरा जाओ, तेरी ऐसी की तैसी। जिमी निकल जा निकल जा। मैंने जिमी से बोल दिया कि यहाँ से तुरंत के तुरंत भाग जा, ये जगह काफी ज्यादा खतरनाक है। तेरी ऐसी की तैसी मारू बेटा, हट रहा नहीं, टक ले कहीं के। ओ बे अबे पूरा क्या बना रखा है भाई तेरी भैंस की। चल बेटा निकल यहाँ से। अंदर की तरफ काफी ज्यादा बंदे हैं। और भाई साहब ये व्हाइट हाउस है गाइज, और इसके अंदर प्रेसिडेंट नहीं है। ये प्रेसिडेंट की कोई चाल तो नहीं है ना भाई मेरे को मारने के लिए? मेरे को अभी पता नहीं चल रहा। बेटा गेट खोलो फटाक से। एक सेकंड, पीछे की तरफ काफी ज्यादा बंदे हैं, सबके सबको मार के जाऊंगा मैं। आंटी वंटी साइड जाओ, फालतू में मर गई यार वो आंटी, फालतू में मर गई यार। मैं मारने का बिल्कुल भी मेरा मन नहीं था उसको। चलो बाहर की तरफ भी काफ़ी ज़्यादा बंदे हैं। यहाँ पर ये क्या है भाई?
भाई साहब मैं गोल्फ कोर्स के कभी अंदर नहीं आया भाई। ये बिल्डिंग मैं सोचता था ये कोई ऐसी बिल्डिंग होगी, लेकिन इसके अंदर तो भाई पूरा लग्जरी बना रखा है। ऊपर की तरफ भी एक बार चल के देख लेता हूँ, ऊपर की तरफ तो बंदे बंदे नहीं है ना। तेरी ऐसी की तैसी भाई साहब, यहाँ पर क्या करने में लग रहा है ये बंदा, फालतू में मजे ले रहा था। सबसे पहले तो आगे की तरफ निकलते हैं और बाहर की तरफ जो है ना और बहुत ज़्यादा बंदे हैं, तो मैं इनका मुंह तोड़ के रखने वाला हूँ। इनको देखो पता ही नहीं चला। चल बेटा निकल यहाँ से। कहाँ पर हो सारे सारे बंदे? एक सेकंड रुक जाओ, इतनी सारी गाड़ियाँ। अबे भाई भग रहे नहीं भग रहे यहाँ से। अबे ये व्हाइट हाउस बना रखा, क्या बना रखा? तो गोलियां कहाँ से पड़ रही हैं भैया? एक सेकंड रुक जाओ, तेरी ऐसी की तैसी। यहाँ पर जुट बना के बैठे हुए हैं। आ जाओ बेटा आ जाओ, सबको जो ना ऐसी की ओ भाई कितने ज़्यादा बंदे यहाँ पर। पीछे की तरफ से भी गाइस काफ़ी ज़्यादा गोलियां पड़ रही हैं। इसको देखो, मतलब एक बार मरने के बाद गाइस यहाँ पर जो ना ये पिस्टल चला रहे हैं। अबे गाइस, अबे यार कितने ज़्यादा खतरनाक बंदे हैं। चल चल हट यहाँ से। इसकी मैंने रेल बांध दी है। ओ, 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 ओ। चलो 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 गाइस यहाँ पर जो जल्द से जल्दी निकलना पड़ेगा इससे पहले कि ज़्यादा देर वेर ना हो जाए। बाकी तुम्हारा भाई यहाँ पर आया है तो ऐसे तो जाएगा नहीं बिल्कुल भी। तुम चलो बेटा निकलो यहाँ से। अबे एक सेकंड यार, क्या ट्रक है भाई ये, फूट फट कैसे नहीं रहे। चलो गाइस फाइनली फट चुके हैं गाइस, ये पूरे बुलेट प्रूफ ट्रक है भाई। अबे फूट जा भैया फूट जा। चलो भाई साहब यहाँ पर जो है तुम्हारे भाई ने आग लगा के रख दिया है। एक बंदा हो रहा है, ये रहा वो बंदा। चल भाई चल हट यहाँ से। इसकी भी मैंने ऐसी की तैसी कर दी है। जिमी कहाँ पर है? जिमी को बुलाना पड़ेगा जल्द जल्दी। जिमी I think यहीं कहीं छुप रहा होगा। जिमी के पास फ़ोन वोन तो नहीं होगा, तो गाइस ढूंढना पड़ेगा जिमी कहाँ चला गया यार। ये भगवत तो नहीं गया ना घर पे। चलो बाकी लो गाइस वो आ रहा जिमी का बच्चा। भाई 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 अबे जिमी जल्द जल्दी आ। चलो फिलहाल मेरी बाइक में I think two seater नहीं है यार, ये एक ही सीटर है। जिमी जल्द जल्दी आ यार पीछे की तरफ। यहाँ पर एम्बुलेंस भी आ चुकी है। अबे जिमी क्या कर रहा है भाई, वहाँ वापस मत जा यार, वहाँ तुझे पता नहीं क्या अंधा वंधा है भाई, टेररिस्ट लोग हैं वहाँ पर। बेटा इतनी मुश्किल से तेरे को बचाया मैंने। बाकी पूरा रोड जो है ना ब्लॉक हो चुका है भाई। ये टेररिस्ट लोग इतने ज़्यादा खतरनाक है, सारे के साथ जो लॉस सैंटोस के नागरिक है ना वो डर चुके हैं यार। मतलब यहाँ पर देखो कोई टेररिस्ट अटैक हो रहा है, कोई प्रोटेस्ट हो रहा है। लॉस सैंटोस की ऐसी तैसी हो चुकी है जब से भाई ये प्रेसिडेंट आया नया वाला। कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। सबसे पहले तो भाई मैं जो है ना ये जो जिमी है इसको घर पे छोड़ता हूँ। यहाँ पर मैं अपने घर पे आ चुका हूँ, लेकिन अभी बीच रास्ते मेरे पास जो है ना लेस्टर को लाई थी, और लेस्टर भी गाइस मेरे को जो है ना तुरंत के तुरंत ही बुला रहा है। बोल रहा है भाई फटाफट से आ जाओ यार, बिल्कुल भी देरी मत करो माइकल। तो चलो अबे भाई जिमी तू जल्द से जल्दी उतर जा और सीधा अंदर की तरफ निकल जा। और वहाँ पर जो ना गोल्फ कोर्स के पास बिल्कुल भी मंडरा था, मेरे को दिखियो मत ना अंदर, सही बता रहा हूँ। ये टैटू बना रखे ना ये तेरे सर पे बना दूँ सारे सारे। अबे जा भाई, क्या शकल देख रहा मेरी, इसको पता नहीं क्या नशे वशे कर लिए हैं क्या। चलो भाई एक सेकेंड, जा रहा भी जा भी रहा है अंदर की तरफ। चलो भाई अंदर की तरफ जा चुका, क्योंकि भाई इस पर मेरे को बिल्कुल भी भरोसा नहीं है यार। इतने सुट्टे उट्टे मारने लगा है ना आजकल, पता नहीं इसने कौन कौन सी गैंग वैंग ज्वाइन कर लिया है, अपना खुद का ही गैंग बना लिया यार इसने। चलो छोड़ो यार, बाकी ट्रैवर का भी कैसा ज़्यादा पता नहीं है। चलो छोड़ो ट्रैवर व्रेवर की, सीधा मैं निकलता हूँ अभी लेस्टर के पास और वहीं जाके देखना पड़ेगा भाई क्यों बुलाता रहता भाई इतनी जल्दी जल्दी में, अपने घर के अंदर ही बुला रहा भाई ये बंदा।
चलो देखते हैं, क्या पता भाई खाने वाने की पार्टी वार्टी तो नहीं दे रहा ना, कुछ भी हो सकता है यार। वैसे आज तक खिलाया तो नहीं है भाई इसने, चाय तक नहीं पिलाई भाई। कोई मुझे लग रहा है भाई बोल रहा था मेरे को। बाकी यार इसकी जो गली है ना, मैं भाई गली बोलूँगा यार, इतनी गंदी रहती है यार, क्या बताऊँ बस। और ये लेस्टर बच्चे का घर कहाँ पर है? लो भाई लेस्टर का ये रहा घर। ये कभी भी भाई पता नहीं घर पर रहता भी या नहीं रहता यार। ये जो घर है ना, इसको मैं सदियों से देखता हुआ आ रहा हूँ, ये आज तक फिनिश नहीं हुआ। यहाँ पर ये जो लोग हैं ना फालतू का, इनको रुको इनको, अबे आप भाई कॉफी मार रहे हैं, अपने को भाई पानी नसीब नहीं हो रहा और ये कॉफी मार रहे हैं भाई साहब। तुम्हें पता भी है लॉस सैंटोस के अंदर चल के रहा है। अबे तेरी ऐसी की तुम्हारी भैंस के बेटा बदमाश बदमाश बनोगे, चुपचाप काम कर लो। चलो चलो चलो, अबे भग जा भग जा भग जा, तेरे को जाने दिया मैंने। अबे भगना से फालतू का बदमाश हो रखा है। चलो भाई अपने आप ही भग गए देखा। चलो छोड़ो, फिलहाल के लिए सीधा अंदर की तरफ निकलते हैं। बेटा लेस्टर कहाँ पर है भाई? अबे भाई साहब ये नशे वशे मैंने कर लिए या क्या हो रहा भाई ये? चलो छोड़ो यार, अंदर की तरफ निकलता है। अबे लेस्टर भाई साहब गेट तो ओपन कर दे यार, बुलाता है फिर भाई इज्जत ही नहीं है कुछ यार। अबे यार इसका भी अलग ही सीन है भाई, कभी गेट लगा के रखता है कभी कुछ। लो भाई ये रहा लेस्टर। भाई लेस्टर फटाक से बता दे भाई क्या बात है यार। इसके घर में जब भी मैं आता हूँ ना, एक तो भाई इतना छोटा घर है, ऊपर से भाई साहब इतने कंप्यूटर, सीसीटीवी, डीवीडी ड्राइव, ये सर्वर, पता नहीं क्या क्या भर रखा भाई इसने। कुछ अजीब ही तरीके का बंदा है ये। बाकी लैपटॉप भाई कंप्यूटर की तो कमी नहीं है, और पता नहीं भाई सोता होगा भी नहीं होता होगा। तो गाइस अभी जो लेस्टर वो मेरे से ये बोल रहा है कि माइकल कुछ फालतू की बातें मत कर, बस ये सीसीटीवी फुटेज देख। और इन सीसीटीवी फुटेज में लेस्टर ने ये देखा है कि जो डगन बॉस है वो लॉस सैंटोस के अंदर ही है भाई अभी तक। ओह भाई सब ये कैसी जगह है भाई। गाइस जो लेस्टर है इसने पता लगा लिया है कि डगन बॉस अभी कहाँ पर है, उसकी एग्जैक्ट लोकेशन। ओ भाई साहब फिर तो मज़ा आ गया गाइज। अभी सबसे पहले तो लेस्टर से बात करता हूँ और पूछता हूँ कि भाई जल्द जल्दी वो लोकेशन बता दे यार। तो भाई अभी जो लेस्टर है उसने मेरे को बता तो दिया है कि जगह कहाँ पर है वो डगन बॉस का बेस, लेकिन ये ये बोल रहा है कि माइकल ध्यान से जाइए थोड़ा, क्योंकि वहाँ पर खतरा भी हो सकता है। और गाइस जो नया प्रेसिडेंट आया ना, लेस्टर ये बोल रहा है कि वो डगन बॉस का दोस्त है भाई। लो भाई साहब हमारे लिए प्रॉब्लम जो है ना क्रिएट हो चुकी है। अगर वो डगन बॉस का दोस्त है तो भाई फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते। वो चाहे तो डगन बॉस को एक महल भी दे सकता है लॉस सैंटोस के अंदर, और हम हाथ तक नहीं लगा सकते भाई उसको। भाई यार ये तो कुछ ज़्यादा गलत सीन हो चुका है। गाइस बस हमको ये पता करना पड़ेगा मतलब किन लोगों ने फ्रैंकलिन को धोखा दिया है और प्रेसिडेंट की पोस्ट से हटा दिया। फ्रैंकलिन भाई बहुत तगड़ा प्रेसिडेंट था भाई, तभी तो भाई ये जो लोग हैं प्रोटेस्ट करने में लगे हुए हैं। तो भाई साहब लेस्टर ने तो मेरे को यही लोकेशन बताई है, लेकिन मेरे को कहीं पर भी कुछ भी बंकर नहीं दिख रहा है, पता नहीं कहाँ पर है। नीचे एक सेकंड गाइस, मेरे को जो है ना यहाँ पर पूरा छान मारना पड़ेगा भाई कि ये है कहाँ पर बंकर। बाकी मैंने अपनी गाड़ी को यू टर्न मार दिया है और यार कहीं पर भी नहीं दिख रहा भाई मेरे को। बाकी ओ आराम से आराम से मेरी गाड़ी की धज्जियाँ उड़ जाएंगी। और एक सेकंड ये मैं क्या देख रहा हूँ गाइज, अंदर की तरफ एक बंकर है यार। ओ, ओ, ये कैसा बंकर है भाई, मतलब ब्रिज के नीचे इन्होंने एक बंकर बना के रख रखा है। भाई सभी डगन बॉस का जो दिमाग है वो बहुत ज़्यादा तेज चलता है। इसके अंदर डगन बॉस भी हो सकता है, मेरे को अभी कुछ पता नहीं है। फिलहाल के लिए लेसर ये बोल रहा था कि बस जाते ही ना उसके लैपटॉप में तुम ये पेन ड्राइव लगा देना। लेसर ने मेरे को एक पेन ड्राइव दी है। तो चलो भाई मैं बिना देरी करे इसके अंदर की तरफ निकलने वाला हूँ। और आगे की तरफ एक गाड़ी खड़ी हुई है भाई, कितनी ज़्यादा तगड़ी गाड़ी आ रही है भाई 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 मज़ा आ गया। इसके ऊपर छप कर रहा है भाई ये। चलो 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 भाई आगे की तरफ निकलते हैं। और ये बंकर इतना ज़्यादा खतरनाक है ना, बस मैं क्या ही बताऊँ। ओ, ओ यहाँ पर तो एक पास कोड है यार, इसका क्या करना पड़ेगा भाई? लेसर के पास कॉल करता हूँ और बताना पड़ेगा भाई यहाँ तो पास कोड लग रहा है यार, गेट ओपन कर भाई फटाक से। गाइस अभी जो ना लेसर से मेरी बात हो चुकी है और लेसर ये बोल रहा है कि माइकल कहीं पर भी ऐसा कीपैड वाला पासवर्ड दिखे ना, बस इसकी फ़ोटो लेके मेरे को सेंड कर दे। तो चलो गाइस यहाँ पर इसकी मैंने फ़ोटो ले ली है। ओके तो भाई यहाँ पर मेरी लेसर से बात हो चुकी है और कम से कम दस मिनट लगे भाई इस गेट को ओपन करने के लिए, और गेट ओपन भी हो चुका है आराम से। भाई मैं अंदर की तरफ आ चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर कोई बंदा भी नहीं है भाई। ओ भाई यार क्या बंकर है यार, ओ भाई मज़ा आ गया गाइस, कितना तगड़ा बंकर है भाई, मान गए भाई डगन बॉस को। चलो इसका लैपटॉप कहाँ पर है भाई, मेरे को बस लैपटॉप देखना है। चलो गाइस इसको ऑन करते हैं सीधा, और गाइस इसके अंदर पेन ड्राइव लगा के डाटा को कॉपी कर लेते हैं। तो चलो गाइस यहाँ पर तो मैं डेटा को कॉपी करने में लग रहा हूँ, लेकिन एक सेकंड रुको, ये बंदा कौन है भाई? और एक सेकंड ये क्या कर दिया भाई इसने, ये तो डगन बॉस है। बेटा डगन तू नहीं बचने वाला मेरे से। डगन बॉस ने गाइस मेरे पैर ही पैर बजा कर रख दिए हैं। बेटा तेरी टकली टाट तोड़ूंगा मैं, रुक जा एक सेकंड, रुक जा भाई मैं मर जाऊंगा। ओ भाई सब गाइस यहाँ पर बहुत ज्यादा बुरा सीन हो चुका है मेरे साथ। तो भाई यहाँ पर मेरी डगन बॉस से बात हो चुकी है और डगन बॉस मेरे से ये बोल रहा है कि माइकल अब तू देखते जा मैं क्या से क्या करता हूँ, तू बिल्कुल जेल के अंदर जाने वाला है। और भाई साहब इसने मेरे ऊपर जो ना गलत इंजाम लगा दिए हैं। गाइस इंजाम ये है कि मैंने मिलिट्री बेस के अंदर जाकर अटैक किया है, मैं ही टेररिस्ट के साथ मिला हुआ हूँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गाइस आप लोगों को तो ये पता होगा कि जो लॉस सैंटोस का प्रेसिडेंट है वो डगन बॉस का दोस्त है। तो भाई साहब इसको बस मेरे को पकड़ना था, जो कि भाई इसने मेरे को पकड़ ही लिया है। और इसने जो ना अभी मिलिट्री वालों को कॉल कर दिया है, मिलिट्री वाले थोड़ी बहुत देर में यहाँ पर आते होंगे मेरे को लेने के लिए। बेटा डगन जो ये तू कर रहा है ना बहुत ज़्यादा गलत कर रहा है। बेटा डगन तेरे को तो मैं बताऊंगा, अभी तो फिलहाल के लिए यहाँ जा रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं बेटा, मेरे को खोल के तो चला जा। भाई साहब ये डगन बॉस का बच्चा मेरे से बिल्कुल भी नहीं बचने वाला। भाई यहाँ पर प्रेसिडेंट भी इसका दोस्त हो गया है, अब तो भाई साहब इसको मारना एक तरीके से नामुमकिन ही हो गया भाई।
अब यार बेटा रुक जा रुक जा रुक जा, अबे डरपोक कहीं कहाँ भाग रहा है भाई? बेटा इसके अंदर हिम्मत तो है नहीं, तभी गाइस ये जो ना गाड़ी लेके निकल रहा है। चलो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गाइस यहाँ पर मैं बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से फंस चुका हूँ। बेटा डगन तू नहीं बचने वाला भाई मेरे हाथों से। तो गाइस यहाँ पर ये मैं क्या देख रहा हूँ, यहाँ पर जो ना स्वेट वाले बंदे आने वाले हैं। भाई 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 चलो भाई साहब मुझे क्या लग रहा है यही है गाइस माइकल का एंड, क्योंकि डगन बॉस ने मेरे ऊपर गलत इंजाम लगा दिए हैं। इंजाम तो लगाए हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन प्रेसिडेंट उसका दोस्त है। और गाइस मुझे क्या लग रहा है भाई ये मेरे को मार वार ना दे। अबे आराम से भाई, मैं कुछ कर थोड़ी रहा हूँ यार। अबे ओए नेता, बेटा गोली नहीं लगनी चाहिए, मैं सही बता रहा हूँ, तेरी ऐसी की तैसी करके रख दूंगा। अबे अब भाई सब गाइस ने मेरे पैर पर गोली बजा दी है। बेटा क्या करना चाह रहा भाई? तो भाई यहाँ पर इन्होंने मेरे को इतनी बुरी तरीके से मारा है और ये लोग बोल रहे हैं कि चुपचाप आगे की तरफ गाड़ी खड़ी हुई है पुलिस वालों की, उसमें जाके बैठ जा, नहीं तो बेटा इतनी बुरी तरीके से मारेंगे ना भाई। अभी इतनी बुरी तरीके से मारा है, माइकल मरने मरने से बचा है भाई। बेटा कोई नहीं, चलो गाइस यही होना सही था। बाकी मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि गाइस यहाँ पर माइकल मरे और यहाँ पर सारे में पुलिस आ चुकी है। बेटा डगन तू तो निकल गया यहाँ से, लेकिन इसने भाई मेरे को बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से फंसा दिया है। इन्होंने मेरी सारी की सारी गन्स रख ली हैं और मेरा मेरे पास फ़ोन भी नहीं है जो मैं लेसर के पास कॉल करूँगा। पता नहीं गाइस क्या सीन होने वाला है। और गाइस यहाँ से जो है ना मैं भाग बिल्कुल भी नहीं सकता हूँ। पता नहीं गाइस ये जो लोग हैं मेरे को कहाँ पर लेके जाने वाले हैं, अभी तक मेरे को कुछ भी नहीं पता है। क्या पता मार दें, क्या पता नए वाले प्रेसिडेंट के पास लेके जाएं। भाई मेरे पास गन होती है ना, मैं सही बता रहा हूँ, इनका इतनी बुरी तरीके से कुत्ता तोड़ता ना मैं। बेटा बहुत ज़्यादा चौड़े हो रहे हो। और गाइस आप लोग मेरे को बताओ कि भाई मेरे को क्या करना चाहिए यार, मेरे को नहीं पता अब ये मेरे को कहाँ पर लेके जाने वाले हैं। तो चलो गाइस I think आज की वीडियो के लिए बस इतना रखते हैं। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो Subscribe लेना। मैं मिलता हूँ इसके अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching. और हाँ गाइस मेरे से बात करने के लिए आप लोग मेरा डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन कर सकते हो, डिस्कॉर्ड सर्वर में ऑनलाइन रहता हूँ। और हाँ मेरे को Instagram फॉलो करना बिल्कुल भूलना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down.